Hey friends, welcome back to Vides Yatra channel. मैं हूं मयूरी। आज मैं आपके साथ सबका कॉमन क्वेश्चन है वही टॉपिक लेके आई हूँ। सो, आज के टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर हम UK जाते हैं तो हमको कितने दिन में जॉब मिलेगी। सो, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो, मेरे जो भी स्टूडेंट काउंसलर के जो भी फेजेस है, जितनी भी जर्नी है, उसके अंदर जो स्टूडेंट UK जाते हैं उसका सबसे पहला क्वेश्चन यही मेरे पास आता है कि मैम अगर हम UK जा रहे हैं तो हमको कितने दिन में जॉब मिलेगी, बिकॉज ऑफ स्टूडेंट्स वहाँ पढ़ने जाते हैं एज वेल एज करियर बनाने जाते हैं, तो पढ़ाई के साथ उनका सेकेंड रीज़न होता है जॉब। तो वही पर्पज़ के लिए सबसे ज़्यादा हमारे पास क्वेश्चंस भी आते हैं कि हम वहाँ तो जा रहे हैं लेकिन हमको जॉब कैसे मिलेगी। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जिसको पता होता है, वो Research करके जाते हैं कि हमको इतनी जॉब मिल जाएगी, इस तरह से अप्लाई करना है। सम हाउ स्टूडेंट के पास काफ़ी स्किल्स होती है, लाइक कंप्यूटर की स्किल होती है, ग्राफिक्स की स्किल होती है, आईटी में भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स वो लोग ने इंडिया में किए होते हैं वो या फिर जो भी कंट्री में किए होते हैं, तो उन लोगों के लिए इतना ज़्यादा चैलेंजेस नहीं आता। बट हर एक स्टूडेंट के पास हर एक स्किल नहीं होती है, तो जिसके पास कुछ भी स्किल नहीं है, ये वीडियो स्पेशल उन्हीं के लिए है। तो आज के वीडियो में मैं सबसे पहले डिस्कस कर रही हूँ, अगर आप UK पहुँच गए हो तो आपको ऐसा नहीं सोच के चलना चाहिए कि दूसरे ही दिन आपके पास जॉब दौड़ के आपके घर पे आ जाएगी और आपको बोलेंगे भाई आपको जॉब देने आए हैं। ऐसा कभी नहीं होता। आपको मिनिमम वन से टू मंथ तक वेट करना रहेगा जॉब के लिए, फिर जाके आपको जॉब मिलेगी। अब जॉब आपको किस तरह से अप्लाई करनी है और आपको जॉब किस तरह से मिलेगी, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप अगर UK पहुंच जाते हो तो आपको एन आई नंबर्स आपके पास होना चाहिए और बी आर पी कार्ड आपके पास होना चाहिए। तो ये दोनों कार्ड आपके पास होते हैं तो उसके बाद आप वहाँ एज अ एम्प्लॉय के लिए, मतलब जॉब सीकर्स आप बन सकते हो और आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन का सिंबल भेजा है और डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन के लिंक भेजी है टोटल जॉब्स करके। ये सबसे अच्छी और सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है। यहाँ पे आपको हर दिन जॉब अपडेट्स वाली जितनी भी ओपनिंग्स है वहाँ सारी ओपनिंग्स आपको मिल जाएगी और वहाँ पे आप आपका एक रेज्यूमे भी प्रिपेयर कर सकते हो, ताकि हर जगह पे वहीं क्लिक ऑप्शन पे आप आपका रेज्यूम पोस्ट करके जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं कि जॉब कैसे ढूंढनी है। ये तो मैंने आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बता दिया, बट अब जॉब कैसे ढूंढनी है। तो जैसे आप UK लैंड हो गए, उसके बाद सबसे पहले आपको करना है सिक्सटी पाउंड का बस का पास निकलवा देना है पूरे एक महीने का, बिकॉज ऑफ आपको अदर जो ट्रैवल्स के लिए जो भी कार वगैरह है वो आपको बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगी और आप इसी के लिए तो गए नहीं हो, आपको पैसे कमाने हैं, पैसे गंवाने नहीं हैं। तो आपको वहाँ की लोकल ट्रैवल एजेंसीज़ की जो भी बसेस वगैरह है उसके अंदर जाना है, तो उसका सिक्सटी पाउंड का आपको पास मिल जाएगा। तो पूरे महीने तक आप जॉब सर्च करो। जॉब सर्च करने का सबसे पहला स्टेप ऐसा होता है कि आप मार्केट में निकल जाओ। बहुत सारी जगह पे बाहर बोर्ड लगा हुआ होता है कि उनको कौन-कौन से एम्प्लॉय की ज़रूरत है, तो वहाँ आप जाके सीधा बात करो। आप आपका सीवी हाथ में लेके जाओ, हार्ड कॉपी थोड़ी बहुत उनको बोलो कि ये मेरा सीवी है, और सीवी के अंदर आपकी जो भी डिटेल है, आप स्टूडेंट हो या फिर जो भी हो, आप आपकी डिटेल्स मेंशन करो और उनको बोलो। अगर उनको लगता है रेलेवेंट लगता है तो आपको दे देंगे। तो ये पहला स्टेप हो गया। दूसरा होता है बहुत सारे मॉल्स वगैरह के अंदर, तो मॉल्स वगैरह के अंदर भी आप अगर आपके फ्रेंड्स है या फिर आपके सीनियर्स है उसके रेफरेंस से आपको जॉब मिल जाएगी, बिकॉज ऑफ वहाँ पे रेफरेंस की प्रायोरिटीज़ ज़्यादा रहती है, तो रेफरेंस के हिसाब से आपको जॉब मिल जाती है। थर्ड फेज़ है न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर में जैसे अपने इंडिया के अंदर बहुत सारे न्यूज़पेपर में भर भर के जॉब ओपनिंग होती है, यहाँ पर ऐसा नहीं होता, बहुत कम जॉब होती है। और वो जॉब के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो वो लोग काफ़ी चीज़ें देखते हैं आपके रेज्यूमे के अंदर, आपकी प्रोफाइल के अंदर, उनको सही लगता है तभी वो आपका इंटरव्यू लेते हैं और उसके बाद आपका जॉब का फिक्स होता है। तो ये न्यूज़पेपर वाला इतना इजी नहीं होता हर स्टूडेंट के लिए। तो जो मैंने आपको बोला कि वॉकिंग पे निकल जाओ, आपको जहाँ जहाँ जो जो लगता है कि यहाँ पे ओपनिंग है, यहाँ पे ओपनिंग है, जहाँ लिखा है बोर्ड के ऊपर स्टोर है या फिर मैकडोनल्ड है या जो भी फूड वाले जितने भी मॉल वगैरह छोटे ग्रॉसरी शॉप है या फिर फ्रूट मार्केट है, जो भी लगता है वहाँ पे आप देखो, आपका सीवी दे दो, तो वहाँ से आपको बोलेंगे कि हाँ भाई हमको एक दिन के लिए चाहिए या फिर जो जो भी कंडीशन होती है इस हिसाब से आपको आर्ली बेसिस पे जॉब मिल जाएगी। फिर नेक्स्ट आपको क्या करना है, बहुत सारी एप्लीकेशन, जिसमें मैंने एक एप्लीकेशन बताई और भी लोकल एप्लीकेशंस आपको लगती है तो वहाँ जाके आप अपने आप को एनरोल करवाओ। और नेक्स्ट लास्ट में आपको बता रही हूँ कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे यही जॉब करनी है तो ऐसा नहीं होता। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के हिसाब से आपको वहाँ पे सेट हो जाना चाहिए, बिकॉज ऑफ सबसे पहले आपको बाहर निकलना पड़ेगा। कोई भी जॉब, यानी जो जॉब मिलती है आपको, एक बार वो जॉब को एक्सेप्ट कर लो, बिकॉज ऑफ आप वहाँ के मार्केट को जैसे समझना सीखोगे, जैसे आप जान पाओगे, उसी हिसाब से आप आपको डेवलप करोगे कि नहीं मुझे, आप वहाँ गए जॉब करते टाइम आप दो लोग के कॉन्टेक्ट में, उनके पास कुछ अच्छी जॉब होती है तो उनके रेफरल से आप कहीं और पे अप्रोच कर सकते हो, तो आपके पास वहाँ से पूरा ब्रॉड एरिया हो जाएगा कि जो भी अपॉर्चुनिटी है, मल्टीपल अपॉर्चुनिटी आपको वहीं से मिलना स्टार्ट हो जाएगी। बिकॉज ऑफ आपका जो मेन स्टेप होता है, फर्स्ट स्टेप होता है। फर्स्ट स्टेप आपने एक शुरुआत की कि भाई मुझे जो पहली जॉब मिली मैंने वो ले ली। अगर वो ले ली उसके बाद जो जो भी रेफरेंसेस है वहाँ से आपको बहुत सारी जॉब्स मिलने के रास्ते भी मिल जाएंगे। तो इसी तरह से आपको वहाँ जाना है, आराम से मार्केट रिसर्च करना है, जो पहले जॉब मिले वो पहली जॉब ले लो, उसके बाद लोगों को कनेक्ट करो, आपके सीवीज़ को कंटिन्यूस अपडेट करो, मल्टीपल जगह पे आप अप्लाई करो। इसी तरह से आपको कोई भी कंट्री में, यू मैंने अभी बात की यूके में, इसी तरह कोई भी कंट्री में जाते हो तो you have to at least wait one और टू मंथ, उसके बाद आपकी जर्नी ईजीली हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। मैं हूँ मयूरी, साइनिंग ऑफ। जय हिंद।